Hello everyone and once again welcome to WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बहुत ही सिंपल वर्ड्स में समझने वाले हैं कि आखिर SEO क्या होता है, Search Engine Optimization क्या होता है और ये किस तरीके से काम करता है। गाइज, आज के टाइम में अगर किसी को भी कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो वो क्या करता है, वो सबसे पहले जाता है गूगल के ऊपर, वहां पर अपनी क्वेरी टाइप करता है, राइट, अपनी क्वेरी टाइप करता है और उससे रिलेटेड फिर उसे इंफॉर्मेशन मिल जाती है। तो गाइज, अगर हम कोई बिजनेस ओनर हैं, हमारा कोई इंटरनेट प्रेजेंस है, फॉर एग्जांपल हमारे पास अगर कोई वेबसाइट है, तो क्या हम ये नहीं चाहेंगे कि अगर कोई यूज़र है वो कोई भी चीज़ ऐसी सर्च कर रहा है जो हमारे बिजनेस से, हमारे प्रोडक्ट से, हमारी सर्विस से रिलेटेड है, तो हमारी वेबसाइट भी टॉप में रैंक करे, राइट। जो सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस आता है, जो सर्चेज दिखती हैं, जो रिजल्ट्स आते हैं, उनमें हमारी वेबसाइट भी टॉप पे दिखे। अब केवल आपकी ही वेबसाइट नहीं होती है, आपके साथ आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं, जो same type of service, same type of products provide कर रहे हैं, सेम काइंड ऑफ बिजनेस में हैं, वो भी यही एफर्ट्स करते हैं कि जब कोई भी उनसे रिलेवेंट क्वेरी करे या उनके बिजनेस या उनके प्रोडक्ट या उनके सर्विस से रिलेवेंट क्वेरी कोई भी यूजर करे तो उनकी वेबसाइट टॉप पे दिखे। और इसका सिंपल सा मैथमेटिक्स ये है कि जिसकी भी वेबसाइट टॉप पे दिखेगी जनरली उसको ज़्यादा बिजनेस आएगा, क्योंकि लोग उसकी वेबसाइट पे ज़्यादा विजिट करेंगे। अब ये बात समझ में भी आती है, जैसे कि यहाँ से आप देख सकते हो कि अगर कोई यूज़र क्वेरी करता है और यहाँ पर बहुत सारे रिजल्ट्स दिखाई देते हैं तो ज़्यादा चांसेस क्या हैं, और यही चीज़ आप लोग भी करते होगे कि ज़्यादा चांसेस क्या हैं कि जो टॉप के रिजल्ट्स हैं आप उन्हीं को ब्राउज करते हो, उन्हीं पे क्लिक करके उन्हीं की वेबसाइट के ऊपर या वेब पेजेस के ऊपर जाते हो। तो बिजनेसेस भी यही चाहते हैं कि जब कभी भी हमारे बिजनेस से रिलेटेड, हमारे प्रोडक्ट और सर्विस से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो हमारी वेबसाइट ऐसा ना हो कि सेकंड थर्ड फोर्थ पेज के ऊपर दिखाई दे। पहली बात तो हमारी वेबसाइट फर्स्ट पेज पे दिखाई दे और फर्स्ट पेज में भी हमारी वेबसाइट टॉप में हो, ताकि उसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा क्लिक्स आए। जब ज़्यादा ज़्यादा क्लिक्स आएंगे तो ज़्यादा लोग हमारी वेबसाइट के ऊपर जाएंगे और हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेस भी आएगा। तो अल्टीमेट चीज़ ये है कि लोग क्या चाहते हैं, बिजनेस ओनर्स क्या चाहते हैं कि उनकी वेबसाइट जो है वो टॉप पे दिखाई दे कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर जो वो डिसाइड करते हैं। अब आप ये तो नहीं चाहोगे कि फॉर एग्जांपल मैं अगर Digital Marketing कंसल्टेंसी प्रोवाइड करता हूं तो मैं तो नहीं चाहूंगा कि इंग्लिश स्पीकिंग के ऊपर मेरा जो वेबसाइट है, मेरी जो वेबसाइट है वो टॉप पे दिखे, या मेरा जो वेब पेज है, मेरा लैंडिंग पेज है वो टॉप पे दिखे। मैं ये तो नहीं चाहूंगा, मैं डेफिनेटली यही चाहूंगा कि Digital Marketing कंसल्टेंसी के ऊपर ही दिखे। और ये भी मैं चाहूंगा कि Digital Marketing consultancy in India के ऊपर दिखे, क्योंकि मैं अब्रॉड तो कंसल्टेंसी प्रोवाइड नहीं कर रहा हूं, तो मैं वहां पर भी नहीं चाहूंगा, राइट। तो यहां पर फिर खेल शुरू होता है कीवर्ड्स का, कि कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर जो वेबसाइट ओनर है वो ये चाहता है कि उसकी वेबसाइट टॉप में रैंक करे, और जो टॉप में रैंक कराने के लिए जो उसे एफर्ट्स करने पड़ते हैं, जो स्ट्रेटजीज, जो टेक्निक्स यूज करनी पड़ती हैं, वही सारी चीजें काउंट होती हैं SEO में, that is search engine optimization में। थोड़ा सा डेफिनेशन वगैरह भी हम लोग समझ लेते हैं और फिर और चीजों को डिस्कस करते हैं। तो यहां पर जैसे फुल फॉर्म लिखा हुआ है, SEO is basically search engine optimization. It includes efforts for ranking website into search engine result pages on certain keywords. अब इसके लिए हमें बहुत सारे एफर्ट्स करने पड़ते हैं, इट्स नॉट दैट इजी।
तो जो हम एक्चुअल एक्टिविटीज करते हैं वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड हैं, on page SEO, off page SEO and technical SEO. On page SEO क्या होता है? वो सारे चेंजेस जो हम अपनी वेबसाइट के ऊपर करते हैं, those are into on page SEO. सारी एक्टिविटीज on page SEO के अंदर होती हैं, जैसे टाइटल चेंज करना, डिस्क्रिप्शन चेंज करना, वेबसाइट के कंटेंट में कोई चेंज करना, इमेजेस यूज करना, कंटेंट कितना बड़ा लिखना है, कितने वर्ड्स का लिखना है, कितने कैरेक्टर्स का लिखना है, किस तरीके से यूनिक कंटेंट लिखना है, ये सारी चीज़ें, ये सारी एफर्ट जो वो भी हम करते हैं, जो भी अपनी वेबसाइट के ऊपर हम करते हैं, वो सारी चीज़ें काउंट होती हैं on page SEO में। उसी तरीके से ऑफ पेज SEO में वो सारी एक्टिविटीज़ जो हम अपनी वेबसाइट पे ना करके दूसरी जगह पे जाके करते हैं, वो सारी चीज़ें हमारी ऑफ पेज SEO में काउंट होती है। इसमें generally back linking, right, back linking एक ऐसी चीज़ है जो ज़्यादातर यूज़ होती है ऑफ पेज SEO में। और उसके बाद हम जो थर्ड एक्टिविटी करते हैं, थर्ड टाइप ऑफ एक्टिविटी करते हैं, that is basically technical SEO. Technical SEO ये होता है कि भाई हम अपनी वेबसाइट के जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं उनको मैनेज करते हैं, और उनको मैनेज किस तरीके से करते हैं, या हम कहेंगे जो हम एक्चुअल एक्टिविटीज सारी करते हैं इनको हम इस तरीके से मैनेज करते हैं कि जो गूगल की गाइडलाइंस हैं उनको हम फॉलो करें, जो गूगल कहता है हम उसको फॉलो करें। जैसे टेक्निकल SEO के पॉइंट ऑफ व्यू से गूगल कहता है कि आपका जो वेब पेज है, आपकी जो वेबसाइट है, उसकी स्पीड जो है वो ऑप्टिमाइज्ड होनी चाहिए, और स्पीड ऑप्टिमाइज्ड रखने के लिए आपकी जो इमेजेस हैं और सारी बाकी चीज़ें हैं उनको आपको कंप्रेस करना पड़ेगा, इवन आपको अपने कोड को भी कंप्रेस करना पड़ सकता है। तो ये बेसिकली गूगल की गाइडलाइंस है। तो ये सारी एक्टिविटीज़ तो हम करते हैं, लेकिन इनके साथ साथ हम गूगल की गाइडलाइंस को भी ध्यान में रखते हैं, क्योंकि भाई अल्टीमेटली हमें रैंक कहाँ पर कराना है, हमें रैंक गूगल के सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में कराना है। तो Google is a search engine और उसकी जो गाइडलाइंस है उनको हमें फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि गूगल का जो एल्गोरिदम है वो उन्हीं गाइडलाइंस के ऊपर चलता है, और उन्हीं गाइडलाइंस, उन्हीं गाइडलाइंस को अगर हम फॉलो करेंगे, प्रॉपरली करेंगे, तो डेफिनेटली ओवर द टाइम धीरे धीरे हमारी वेबसाइट जो है वो रैंक करना स्टार्ट कर देगी। और फिर जब हमारी वेबसाइट फर्स्ट पेज के ऊपर आ जाएगी तो हम और ज़्यादा एफर्ट्स करेंगे और ज़्यादा हमारी वेबसाइट जो है मेच्योर हो चुकी होगी और हमारी वेबसाइट की वैल्यू बन चुकी होगी, बैकलिंक्स बन चुके होंगे, बहुत सारी चीज़ें हो चुकी होंगी, धीरे धीरे फिर हमारी वेबसाइट फर्स्ट पेज से भी टॉप में आने लगती है। तो ये सारी हम एक्टिविटीज़ जो मैंने यहाँ पर तीन एक्टिविटीज़ ब्रॉडली लिखी हुई हैं, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होती है। जैसे ऑन पेज में मैंने आपको बताया कि टाइटल होता है, डिस्क्रिप्शन होता है। ऑफ पेज में मैंने बताया आपको बैकलिंक्स आप जनरली क्रिएट करते हैं, अपना ऑफ पेज जो आपके बियॉन्ड आपकी वेबसाइट जो आपका प्रेजेंस है उसको क्रिएट करते हैं। देन टेक्निकल SEO होता है, इसमें आप स्पीड देख रहे हो, जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे लिख देता हूँ, यहाँ पर आप स्पीड देख रहे हो और टेक्निकल SEO में आप देख रहे हो कि आपकी वेबसाइट सिक्योर है कि नहीं है। ये सारी गाइडलाइंस है गूगल की कि आपकी वेबसाइट सिक्योर होनी चाहिए, एसएसएल सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आप करते हो टेक्निकल SEO में। तो एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये थोड़ी सी टाइम टेकिंग प्रोसेस अगर आप सोचो कि आज आपने अपनी वेबसाइट के ऊपर ये सारे एफर्ट्स करने शुरू कर दिए तो आज ही के दिन आपकी वेबसाइट रैंक करना शुरू हो जाएगी, ऐसा नहीं होता है। आप जब एफर्ट्स करते हो, कुछ चीज़ें आप जो है ये जितनी भी गाइडलाइंस है, ये सारी जब चीज़ें आप करते हो, उसके बाद गूगल का जो सिस्टम है उन चीज़ों का इवेल्युएट करता है कि भाई वो सही सारी चीज़ें आप सही तरीके से कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। और कहीं किसी भी तरीके से अगर गूगल को ये लगता है कि आप उसको घुमाने की कोशिश कर रहे हो या आप उसे मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो आपकी उन एक्टिविटीज़ को ब्लैक हैट एक्टिविटीज़ में भी काउंट करता है और फिर आपकी वेबसाइट के ऊपर वो कुछ पेनल्टी भी लगा देगा। तो आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि पेनल्टी आपकी वेबसाइट की ना लगे। कई बार ऐसा होता है कि आप ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स की तरफ चले आते हैं, ऐसी टेक्निक्स की तरफ जो जल्दी से जल्दी आपकी वेबसाइट को रैंक करा सकती है, बट ऐसा होता नहीं है गाइस, क्योंकि अब गूगल का जो सिस्टम है वो भी काफ़ी मेच्योर हो गया है। पहले ऐसी चीज़ होती थी, ब्लैक हैट SEO बहुत अच्छी तरीके से काम कर जाता था। गाइस किसी भी एल्गोरिदम में लूप होल्स होते हैं, पहले भी थे, अभी भी थोड़े बहुत हैं, बट हाँ गूगल का सिस्टम धीरे धीरे इतना एडवांस हो चुका है कि अब उसे समझ में आता है कि कौन सी आप जेन्युइन जो टेक्निक्स हैं उनको यूज़ कर रहे हैं, कि कौन सी आप ऐसी टेक्निक्स को यूज़ कर रहे हैं जो ब्लैक हैट टेक्निक है। तो अगर आप ब्लैक हैट टेक्निक यूज़ भी कर रहे हैं तो भी हो सकता है थोड़े टाइम के लिए तो आपकी वेबसाइट रैंक हो जाए, लेकिन उसके बाद अगर कोई पेनल्टी आती है, राइट, तो फिर आपकी वेबसाइट हमेशा के लिए एस से बाहर फेंक दी जाएगी। तो ये भी ध्यान रखें आप कि आप जो ब्लैक हैट SEO है या जो वाइट हैट SEO, इसमें डिफरेंस समझ सकें, टेक्निक्स में डिफरेंस समझ सकें और ब्लैक हैट SEO टेक्निक्स को नहीं यूज़ करना है। फिर से वा, वापस आते हैं हम लोग, थोड़ा सा हम लोग टेक्निकल जा रहे हैं, बट फिर से वापस आते हैं कि आखिर ये Search Engine Optimization होता क्या है। तो हर बिजनेस ओनर, हर वेबसाइट ओनर वो ये चाहता है कि कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड्स के ऊपर उसकी वेबसाइट गूगल के सर्च इंजन में या किसी भी सर्च इंजन में टॉप में रैंक करे। तो टॉप में रैंक कराने के लिए जो वो वेबसाइट ओनर या बिजनेस ओनर जो एक्टिविटीज करता है, those activities are basically called as search engine optimization, right. और वो एक्टिविटीज कौन-कौन सी हैं, मैंने ब्रॉडली जो क्लासिफिकेशन किया वो है ऑन पेज, ऑफ पेज और टेक्निकल SEO। दूसरी बात कि इसमें टाइम लगता है, राइट, ये ऐसा नहीं है कि ये आपको क्विक रिजल्ट्स दे देगा। हाँ, एसईएम जरूर आपको क्विक रिजल्ट्स देता है, यानी कि पेड जो एडवर्टाइजमेंट्स होते हैं जहां पर यूजर कोई क्वेरी करता है और उसे सर्च इंजन में ऊपर ऐड दिखाई देता है, तो वो क्वेरी करा यहाँ, वहाँ आपका ऐड उसको दिखाई दिया, ऐड के ऊपर क्लिक किया, अगर वो उसको सर्विस अवेल करनी है, आपका प्रोडक्ट खरीदना है तो वो खरीद सकता है। तो एसईएम में तो हम एक बार मान सकते हैं कि क्विक रिजल्ट्स आते हैं, बट वहाँ पर आपको पेड कैंपेन्स भी रन करने पड़ते हैं। बट SEO में अगर आपकी वेबसाइट नई है तो उतने क्विक रिजल्ट्स नहीं आते हैं। धीरे धीरे जब आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी, रेपुटेशन गूगल के सिस्टम में बन जाती है, उसके बाद अगर आप कोई एक आर्टिकल भी अपनी वेबसाइट के ऊपर पोस्ट करते हैं तो वो भी जल्दी रैंक हो जाता है। तो गाइज आई बिलीव अभी आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर ये SEO क्या होता है, that is search engine optimization क्या होता है और इसमें जो एक्टिविटीज़ हैं वो क्या हैं और लोग क्यों रैंक करना चाहते हैं। Because ranking of website is directly proportional to business. जितनी अच्छी आपकी वेबसाइट रैंक होगी उतना ज़्यादा आपके पास बिजनेस होगा। गाइज इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.